हेलो दोस्तों मेरा यूट्यूब चेनल अनल सनी ब्लोग में आप लोग का फिर से स्वागत है तो दोस्तों अशा करते हैं आप लोग सभी अच्छी से होगे तो दोस्तों अभी हम नहा के आ गए हैं और ये चाय चड़ाएं हैं दोस्तों तो दिखें दूस्तों हैं पर चाय बन रहा है तो इसमें भी दूद भी डाती है और चाय बन रहा है तो नस्ता बनाएं नहीं है पहले चाय बना रहे हैं तो चाय बनाने के बादे नस्ता बनाएंगे रहे तो नस्ता बना रहे हैं रट्या बना रहे हैं रट्या सल्टी तो दोस्तो नास्ता बनाने के बाद यहां पे मैंने दाल चावल चड़ा दिया है तो यहां पे दाल बन रहा है और चावल बन रहा है और यहां पे बन रहा है और यहां पे इसको बंद कर देते हैं तो देखना यहां का मौसम की इस तरह से है तो चलिए मैं आप लोगको दिखाती हूं अदो देखी दिस्ता यहां का मौसम की इस तरह से फो प्रूमिक कि ज्जाए दुपवर में निकला है थोड़ाओ दूप निकला है और बादल जिसा किया हुआ है तो इस तरह से है यहांगा मौसम तो दस्तों जा दाल चावल बन गया है और यहां भी मैंने मूली साग को अच्छे से अब इसमें कड़ाई में तेल भी डाल दिया है अब इसमें रसुन में चाड आल देंगे तो दस्तों इसे फ़ता सा भूनेंगे रसुन को लां करेंगे तो इसके बाद चाप कोड़ा लेंगे तो दस्तों भून लेके अच्छे से तो देखिए दोस्तों साग अच्छे से बन गया है मूली संब तो यह बन गया है तो दोस्तों यह बन गया है अधिसे निकाल लेते हैं तो यह साग खाने बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों मुली साग को निकालके मैं अभी भाजी साग को डाला है तो आज दो तरह का साग बना रहे हैं दोस्तों तो यह भाजी साग डाला है शिजने की तो इसे लग देते हैं तो दोस्तों यह बन गया है दोस्तों आज दो तरह का साग बनाया है तो मुली ख़ज दे थे तो मुली का साग बहुत ही अच्छा था इसलिए मुली का साग भी बना दिये तो खाने भी बहुत ही अच्छा लगता है तो इसे भी साफ कर लेते हैं तो इसे साफ कर लेते हैं तो इसे साफ कर लिए है तो अब खाना खाये नहीं है बाद में खाएंगे तो दोस्तों चलिए मैं आप लोग को दिखा देहूं तो यहां अभी कैसा मोसम की हावा है तो देखिए दोस्तों पानी दे रहा है सुबह नहीं था अभी देखिए पानी दे रहा है और किस तरह से अन्हेरा किया हुआ है और ठंड भी लग रहा है तो दोस्तों वीडियो को यहीं पे रखते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक सस्क्राइब से जरूर कर देना तो दोस्तों अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं और तब तक के लिए बाए तरह रहा है